श्री राधे राधे। भक्तों, प्रभु का मंगल विधान विशेष रूप से अपने भक्तों के लिए सदा ही कार्यान्वित रहता है और उनका जो मंगल विधान क्रिया में अपने लगा रहता है, जिसका रहस्य खुलने नहीं पाता है कि भगवान कर रहे हैं। मनुष्य समझता मैं कर रहा हूँ या संजोग बस हो रहा है, किंतु करते रहते हैं ठाकुर जी। जो उनके संस्कारी भक्त होते हैं, पूर्व जन्म का संस्कार लेकर के जन्म लिए हैं, उनको महान महान भागवत पार्षद सदृश महान पुरुषों से मिलाने की लीला उनकी कृपा ही करती रहती है। कल आप श्रवण कर रहे थे कि श्री ठाकुर जी अर्थात श्री घनश्याम जी बालक के रूप में थे, तभी एक महान पुरुष श्री जी महाराज उनको प्राप्त हो गए जयपुर में। स्टेशन पर स्वागत करने के लिए गए थे और ट्रेन प्लेटफार्म पहुंची तो जय जयकार श्री जी महाराज का वो किया गया और सबसे पहले माला ठाकुर जी ने अर्थात घनश्याम जी ने पहनाई थी। इस प्रकार से एक महापुरुष की संगति प्राप्त हो गई, कृपा प्राप्त हो गई। और इसके आगे तो भक्तों श्री हनुमान प्रसाद पोद्दार जी महाराज, महान संत radha baba, ये सब उनको अपना बना लिए। और उसमें प्रभु ऐसी अपनी कृपा की लीला करते हैं कि वो मिलाने के कार्य सब उन्हीं करा था ठाकुर जी का। न इनको पता था पोद्दार जी अर्थात bhai ji के बारे में ज़्यादा, और न bhai ji को मालूम था कि घनश्याम जी कौन है, ठाकुर जी कौन है। लेकिन मिलाने का काम भगवान करते हैं। सन 1948 में श्री ठाकुर जी के अग्रज श्री श्री राम जी ने प्रसिद्ध सारंगी वादक पंडित श्री हरिवल्लभ जी शर्मा के साथ मिल करके एक पृथक रास मंडली का गठन किया। तो पहले वाली रास मंडली में जहाँ काम करते थे उसको छोड़ करके अब तो अपने भाई की रास मंडली में आ गए ठाकुर जी। और श्री ठाकुर जी की स्वरूपाई, श्री श्री राम जी के गायन एवं पंडित श्री हरिवल्लभ जी शर्मा के उत्कृष्ट सारंगी वादन से सुसज्जित इस मंडली ने शीघ्र ही रास मंडलियों के मध्य अपना स्थान बना लिया। अड़तालीस में, उन्नीस सौ अड़तालीस में मंडली बनी और ठीक एक वर्ष बाद ही उन्नीस सौ उनचास में ये मंडली गोरखपुर पहुंची। gita press में नहीं, न गीता वाटिका में। गोरखपुर में कुछ भक्त लोगों ने जो इनसे वृंदावन में परिचय प्राप्त किया था, आयोजक लोगों ने मंडली को बुलाया था। लेकिन तब तक उन आयोजकों को विशेष पता नहीं था कि ये इतने बड़े बड़े महान पुरुष हैं। वो यही समझ रहा था, वो बेचारा अनजान होने के कारण कि जैसे नाटक होते हैं तो नौटंकी होती है, इस तरह के हैं ये लोग। इसी कारण से उसने एक ऐसी जगह ठहराया जहाँ घोड़ा बग्घी रखी जाती थी। घोड़ा बग्घी अर्थात तांगा समझ लीजिए, या इक्का तांगा, खड़खड़ा, अलग अलग जगह अलग अलग नाम बोलते हैं भक्तों। तो घोड़ा बग्घी जो घोड़ा से चलने वाले तांगा होते हैं ना, वो जहाँ खड़ा किया जाता था, ऐसे एक दालान में अर्थात बरामदे में जहाँ घोड़ा बग्घी खड़ी थी, वहीं पर इन लोगों को ठहरा दिया। क्योंकि आयोजक बेचारे ये नहीं जानते थे कि ये रासलीला वाले कोई नौटंकी और नाटक वाले ऐसे नहीं हैं, ये तो बहुत महान भगवान के भक्त हैं, उनको नहीं पता था। इसलिए वो स्थान रासमंडली की गरिमा के अनुरूप तो नहीं था, लेकिन जानकारी विशेष न होने से वहाँ पर ठहराया गया इनको। और लीला का आयोजन अन्य स्थान पर था। और सुविख्यात संत एवं कल्याण पत्रिका के संपादक परम पूज्य श्री हनुमान प्रसाद जी पोद्दार श्री bhai ji भी आयोजक के निमंत्रण पर रासलीला दर्शन हेतु पधारे थे। क्योंकि आयोजकों को विशेष इनका ज्ञान भले नहीं था, लेकिन इतना तो जानते ही थे कि वृंदावन की रासमंडली है। तो इसलिए जा कर के गीता वाटिका में उन लोगों ने प्रार्थना किया था पोद्दार जी से कि रासलीला की मंडली आई है वृंदावन धाम से, तो आप तो महान कृष्ण भक्त हैं, इसलिए हम आपको निमंत्रित करते हैं कि आप कृपा करके पधारें। तो श्री bhai ji पोद्दार जी महाराज गोरखपुर शहर में ही थी ये लीला मंडली जहाँ आयोजन किया गया था, तो वहाँ पधारे। यद्यपि इनकी भेंट ठाकुर जी से पहले हुई थी, लेकिन तब ये मंडली नहीं थी, पहली वाली मंडली में काम करते थे। लेकिन वो कोई खास मिलन नहीं था पहले दर्शन मिलन पहले जैसा। अब विशेष भेंट हुई, प्रथम भेंट आप समझिए इसको।
रासलीला के प्रथम दिवस जब मंच से पर्दा हटाया गया तो सामान्य साज सज्जा में ही विराजमान श्री रास बिहारी एवं श्री जी के स्वरूप को देखकर गोरखपुर का जन जन समुदाय था, उसका मन मुग्ध हो गया। कई लोगों ने देखा कि अरे कितने प्यारे बच्चे हैं दोनों, राधा कृष्ण जो बने हुए हैं। कई ने देखा अरे इनके अंदर तो भगवान का ऐसा जैसे प्रेम झलक रहा है अथवा इनका भगवान का स्वरूप ही दिखलाई पड़ रहा है। मन मुग्ध हो गया अलग अलग भाव से देखकर। और प्रथम दिवस की रासलीला देखने के बाद तब समझ में आया आयोजक लोगों को कि अरे हमने गलती की जो इनको घोड़ा गाड़ी जहाँ खड़ी है उसी बरामदे में ठहराया, इनको तो किसी अच्छी जगह ठहराना चाहिए था। अरे मैंने तो इनको नाटक कंपनी वाले समझा। तो ऐसा अब उन लोगों को अपराध बोध हुआ, आयोजकों को लगा हमसे गलती हुई, ऐसे अच्छी जगह पर नहीं ठहराना चाहिए इनको, इनको तो खास जगह पर ठहराना चाहिए, ये तो बड़े महान लोग हैं। तब उनसे क्षमा मांग करके वो लोग रासमंडली के ठहरने के लिए एक अच्छे स्थान पर व्यवस्था किए। और द्वितीय दिवस की रासलीला में रासेश्वर ही बने ठाकुर जी। घनश्याम जी महाराज को रासेश्वर स्वरूप बनाया गया और ठाकुर जी अर्थात घनश्याम जी ने गाना प्रारंभ किया। धरि धरि के अवतार भूमि को भार हरैया मैं ही तो हूँ। नंद को लाला माँ तो यशोदा को प्यारो कन्हैया मैं ही तो हूँ। मथुरा मिलियो जन्म चिर ब्रज मंडल को बसैया मैं ही तो हूँ। इतना सुंदर ढंग से इतना मीठे स्वर में गाया था उन्होंने और इतना सारगर्भित था कि ठाकुर जी कह रहे हैं वो वो ब्रज को बसाने वाला, वो यशोदा का प्यारा कृष्ण मैं ही तो हूँ। और बहुत से अवतार धारण करके धरती के भार को दूर करने वाला मैं ही कृष्ण तो हूँ। अरे कृष्ण मैं ही हूँ, मुझको देखो। इतने भाव से बोले थे, इतना प्रेम से गा करके कहा था कि महाराज इन पंक्तियों को सुनते ही पूज्य श्री हनुमान साहब पोद्दार जी को विशेष भावोद्दीपन हुआ।
श्री bhai ji के नेत्रों से अश्रु झरने लगे। जब ठाकुर जी लीला में खड़े होकर के गोरखपुर की रास मंडली में बोले, गोरखपुर में रास मंडली का जो आयोजन था वो gita press में नहीं था, लेकिन जहाँ था वहाँ पोद्दार जी गए थे, बुलाए गए थे। तो जब देखा ठाकुर जी को ये और बोलते हुए सुना तो महाराज उनके आंखों से आंसू झरने लगे। उन्होंने अपने भाव को संवरण करने की चेष्टा की कि लोग न देख सकें कि मेरे आंखों से आंसू गिर रही, लेकिन फिर भी लीला रस के प्रवाह में बह गए। कई बार रोका, कई बार आंखों से आंसू गिरने लगी और भाव विभोर हो गए पोद्दार जी। और इनकी ऐसी भावपूर्ण दशा देख करके फिर ठाकुर जी का ध्यान अर्थात घनश्याम जी का ध्यान इनकी ओर गया और विशेष रूप से पोद्दार जी को ही फिर घनश्याम जी देखने लगे। पहले तो घनश्याम जी ने श्री हनुमान प्रसाद पोद्दार जी को एक साधारण सेठ ही समझा था पहनावा देखकर, क्योंकि साधु वेश में रहते नहीं थे पोद्दार जी, ऐसा लगता था कोई सेठ जी है, तो सेठ ही समझा था घनश्याम जी ने। लेकिन इनके हृदय के समुज्ज्वल भावों को देखकर एवं लोगों द्वारा संत के रूप में इन्हें सम्मानित होता हुआ देखकर तब श्री ठाकुर जी की भी इनके प्रति विशेष श्रद्धा हो गई और अधिक श्रद्धान्वित होकर के बड़े भाव से नमन करने लगे। वैसे भक्तों, अभी मैं आपको बता रहा था कि पहले मिल चुके थे सन 1943 में। अब आप समझिए उस समय तो बहुत छोटे थे ना ठाकुर जी, सन पैंतीस में जन्म हुआ था, तैंतालीस की बात है, अर्थात आठ साल के थे जबकि बात मैं बता रहा हूँ। रतनगढ़ में जो bhai ji का ही जन्म स्थान है राजस्थान में, तो वहाँ उसी ज़िले में गए थे वो रासलीला करने, लेकिन छोटे से थे, आठ वर्ष के थे, तो वो भूल गए थे घनश्याम जी कि वही पोद्दार जी हैं। और पोद्दार जी ने उस समय छोटा बच्चा देखा था, शुरू शुरू की लीला थी, तो वो भी ध्यान नहीं दिए थे। अब पहली बार लग रहा था कि कोई मैं चमत्कृत करने वाला बालक देख रहा हूँ। आश्चर्य से देख रहे थे पोद्दार जी, और पोद्दार जी के भावों को देख रहे थे घनश्याम जी। जब ये बोलते थे, गाते थे, अपना अभिनय कृष्ण का करते थे, तो पोद्दार जी भाव विभोर होकर आंसू गिराने लगते थे। इनके लिए तो श्री bhai ji का भेंट ये प्रथम अवसर ही कहा जा सकता है। एक दिन पूज्य bhai ji के साथ उनके सानिध्य में ही रहकर साधना करने वाले ब्रज भाव के उच्च कोट के उपासक पूज्य श्री radha baba लीला दर्शन हेतु पधारे।
बात ये थी, पोद्दार जी ने radha baba को बताया कि जो अपने गोरखपुर में रासलीला मंडली आई है वृंदावन धाम से, उसमें जो ठाकुर हैं, अर्थात जो कृष्ण हैं, वो बहुत ही अद्भुत हैं और उनके अंदर तो कृष्ण का ही जैसे साक्षात्कार होने लग जाता है। तो radha baba को पोद्दार जी ले आए कि आप चलिए मैं रासलीला देखिए मेरे साथ। और radha baba का जीवन त्याग, तितिक्षा अनेक दिव्य अनुभूतियों से भरा हुआ था। महाराज पोद्दार जी इनसे कम थोड़े थे, पोद्दार जी से तो प्रेरणा प्राप्त किया था radha baba ने। लेकिन पोद्दार जी सादा वेश पहनते थे, साधु वेश नहीं, और radha baba साधु वेश पहनते थे, गेरुआ कपड़ा सन्यासी का। और जब वो अपने गैरिक वसन धारण किए, अर्थात गेरुआ कपड़ा पहने हुए radha baba लीला दर्शन हेतु आए, तो ठाकुर जी को बड़ी प्रसन्नता हुई घनश्याम जी को कि एक अच्छे सन्यासी भी आए हैं लीला दर्शन करने। तो राधा कृष्ण की दिव्य लीलाओं के दर्शनों के सच्चे पारखी तो ये संतजन ही हैं, इस भाव से घनश्याम जी को प्रसन्नता हुई। और संतों की भावपूर्ण मुद्राओं को देखकर ठाकुर जी का मन उनकी ओर खींचता चला गया। radha baba महान संत पुरुष थे और परम पूज्य श्री radha baba भी रासलीला मंच पर उपस्थित श्री रासेश्वरी रासेश्वर के दर्शन करके बहुत आनंदित हुए। उन्हें ऐसा भान हुआ कि मानो उनके हृदयाराध्य ही, उनके हृदय के आराध्य प्रभु ही जैसे नेत्रों के समक्ष प्रकट हो गए। तो आनंद विभोर हो गए radha baba और वे चकित विस्मित से लीला अवलोकन करते रहे। उनका हृदय युगल सरकार की अद्भुत छवि का दर्शन करके एक विशेष विमुग्धता व आनंद का अनुभव कर रहा था। वे बारंबार स्वरूपों को निहारते रहे एवं अधिकाधिक मुग्धता को प्राप्त होते रहे। कुछ सचेत होकर के उन्होंने मन ही मन संकल्प किया कि मुझे जिस चिन्मय स्वरूप का दर्शन हो रहा है, इसे मैं सत्य तभी मानूंगा जब ठाकुर स्वरूप बना ये ब्रजवासी बालक रास के आरंभ में बने मोर मुकुट नटवर बपू ये पद गावे। radha baba ने मन में सोचा, ये तो ब्रजवासी बालक है, ब्रज के गांव का बालक, भगवान तो है नहीं, लेकिन ये मेरे मन को खींच रहा है।
तो यदि इसके अंदर ठाकुर जी लीला कर रहे हैं तो ये शुरू शुरू में बने मोर मुकुट नटवर बपू ये पद गावे तो मैं समझ जाऊंगा कि भगवान लीला कर रहे हैं इसके शरीर में। और मंद मुस्कान एवं मधुर भंगिमाएं दर्शाते हुए श्री ठाकुर जी ने उसी पद का गान आरंभ कर दिया जिसके लिए radha baba के मन में संकल्प हुआ था कि ये गावें तो मैं मानूं। जबकि समाजियों द्वारा बंदिश दूसरी चढ़ी गई थी, उसको अस्वीकार कर दिया ये ठाकुर जी ने, घनश्याम जी ने उसको अस्वीकार कर दिया। तो संगीत वालों को थोड़ा सा अटपटा लगा कि हम बजा रहे हैं कुछ, इसको गाना दूसरा चालू कर रहे हैं। तो तो उनके वादन को अस्वीकार करके ठाकुर घनश्याम जी ने radha baba के संकल्प में जो आ रहा था शब्द बने मोर मुकुट नटवर बपू, वो गाना शुरू किया और शुरू कर दिया गा रहे गाना, बने मोर मुकुट नटवर बपू कमल नयन श्याम सुंदर, बाकी भौं टेढ़ी पाग घूंघर वारी अलकें, पीत वसन मोती माल हिये पदिक कंठ लाल, हंसनि बोलन गावन गंडन श्रवण कुंडल झलकें, करपद भूषण अनूप कोटि मदन मोहन रूप, अद्भुत वदन चंद्र देखी गोपी भूलि पलकें, कहे भगवान हित राम राय प्रभु ठाढ़े रास मंडल मधि, राधे सो बाह जोटी किए हिये प्रेम ललकें। और भक्तों, जब radha baba ने सुना, अरे मेरे मन में जो आया था संकल्प वही वही पद गा दिया इन्होंने, तो तो radha baba भाव विभोर हो गए। रास के विश्राम के पश्चात अत्यंत कठिनता से वो भावों का संवरण कर सके। दूसरे दिन ठीक समय पर पूज्य bhai ji के साथ साथ radha baba पुनः लीला दर्शनार्थ पधारे और आज भी पूज्य बाबा के मन में संकल्प उठा कि रास बिहारी अमुक पद्धति से मंच पर किसी सुगंधित पुष्प या चूर्ण को बिखेरते हुए नृत्य करें।
भाव उनका ये था कि यदि ऐसा करेंगे तो मुझे और विश्वास हो जाएगा कि इस ब्रजवासी बालक के अंदर भगवान लीला कर रहे हैं। और महाराज इधर मंच का पर्दा उठा और रास नृत्य प्रारंभ करने से पूर्व ही ठाकुर जी ने पुष्पों की मांग की। बिना किसी पूर्व योजना के पुष्पों की मांग को सुनकर समाजी और स्वामी रास मंडली वाले सब चकित हो गए। अरे क्या कर लिया इन्होंने, फूल फूल मांगने लगे। फूल तो पहले से मंगाया नहीं गया। अब भगवान का कुछ हो रहा है ऐसा संकेत, भगवान भाव को ग्रहण कर रहे हैं, radha baba के भाव को, ये तो लोग जान नहीं पाए। तो सब आश्चर्य में पड़े कि फूल क्यों मांगने लगे ठाकुर। लेकिन तुरंत भाग दौड़ किया और जल्दी ही थोड़ी देर में ही डलिया भर पुष्पों की व्यवस्था हो गई। और उन पुष्पों को अत्यंत कलात्मक रीति से चतुर्दिक बिखेरते हुए श्री ठाकुर जी ने उसी पद्धति से नृत्य प्रारंभ किया जिस पद्धति की बात radha baba के मन में आ रही थी। अपने संकल्प के अनुसार ऐसा होता देख करके पूज्य radha baba आश्चर्य में पड़ गए कि अरे, तो जो जो मैं सोचता हूँ वही वही बालक करता है, वही पद गाता है, वही नृत्य करता है, वही फूल और सुगंध बिखेरता है जो मैं चाहता हूँ। radha baba का रोम रोम पुलकित हो गया। उन्होंने पुनः सोचा कि आज पद की तीसरी पंक्ति से बने मोर मुकुट वाला पद गाएं, और ठाकुर जी ने फिर से वैसा ही किया जो उन्होंने सोचा था। radha baba ने जो सोचा था वही गाया। आप तो संपूर्ण रासलीला के मध्य मन ही मन पूज्य radha baba ने कई बार संकल्प किए और अपने भावों को मूर्त होते देखा। रास बिहारी स्वरूप बने श्री ठाकुर जी घनश्याम जी पूज्य बाबा के मनोगत भावों के अनुसार ठीक वैसा ही अनुकरण करते जाते थे। ये सब देख करके बाबा तो स्तब्ध हो गए। radha baba सोचने लगे ये बालक नहीं है, ये तो परमात्मा की लीला कर रहे हैं इसके अंदर। भक्तों, पूज्य बाबा के मानस पटल पर दो वर्ष पूर्व की वो बात प्रकाशित हो गई। कौन सी बात? जो कि इनके प्रति इनके प्राणाराध्य श्री कृष्ण ने संकेत किया था।
दो वर्ष पश्चात मैं तुम्हारे निकट रास बिहारी स्वरूप से समुपस्थित होऊँगा। ये मेरा संदेश विस्मृत मत कर देना। भगवान कृष्ण ने स्वयं कहा था ये। radha baba से स्वयं कन्हैया ने ये कहा था कि अब से दो वर्ष पश्चात मैं तुम्हारे निकट रास बिहारी स्वरूप से समुपस्थित होऊँगा। ये मेरा संदेश याद रखना, भूलना नहीं। और महाराज ठीक दो वर्ष बाद ये रासलीला मंडली गोरखपुर पहुंची थी, जिसको radha baba देख रहे हैं। और तब उनको ये बात याद आई कि मेरे प्रभु ने दो वर्ष पहले कहा था कि मैं रास बिहारी ठाकुर के स्वरूप में तुम्हारे सम्मुख आऊँगा दो वर्ष बाद। और अब उन्हें याद आ रहा है कि जो जो मैं संकल्प करता हूँ वही गाता है बालक। ये रास बिहारी ठाकुर वही लीला करते हैं, वही पद गाते हैं, वही खेल करते हैं, वही नृत्य करते हैं, वही फूल उछालते हैं जो मैं मन में सोचता हूँ। इसका मतलब मेरे प्रभु दो वर्ष बाद आने की जो बात बोले थे वो आ गए हैं। उस समय ध्यान काल में प्राप्त अपने इष्ट के संदेश को सुन करके वे विचार में पड़ गए। और जैसी लीला में की इच्छा कर तुम अकर तुम अन्यथा कर तुम समर्थ, ईश्वर जब चाहें जब चाहें जैसा चाहें वो सब करें, उनके लिए क्या असंभव। उनकी मात्र बलिहारी है। पर आज क्या उसी भगवत संकेत की अभिव्यक्ति हो रही है? सोच रहे हैं radha baba. और विचार मग्न बाबा के सामने आज सब कुछ प्रत्यक्ष घटित हो रहा था। पूज्य बाबा का रससिक्त मन ठाकुर स्वरूपधारी इस ब्रजवासी बालक के चरणों में लुंठित हो जाना चाहता था। तो कभी उसे हृदय से लगा लेने को कह रहा था। बाबा को लगता था ना कि तो मेरा कन्हैया लीला कर रहा है। तो radha baba सोचते थे घनश्याम जी को कभी हृदय से लगा लेना, अब कभी चरणों में अपने को झुका देना, अपने चरणों को, अपने सिर को लीलाधारी ठाकुर के चरणों में रख देना, ऐसा भाव होता था। अत्यंत कठिनता से उन्होंने मन के स्वच्छंद वेग को रोका और रासलीला के विश्राम हो जाने पर अपनी कुटिया में वापस लौट आए। वो तो स्टेज पर ही चरणों में गिर पड़े होते, लेकिन बड़ी मुश्किल से रोक लिया था। यहाँ आकर पूज्य बाबा कई घंटे कुटिया में निश्चेष्ट अवस्था में पड़े रहे। बाद में कुछ सचेत होने पर उन्होंने अपने निकटस्थ प्रियजन कल्याण संपादकीय मंडल के सह संपादक श्री चिम्मन लाल जी गोस्वामी से कहा। वो भी एक बहुत भक्त थे, भक्त उनका चरित्र में हनुमान प्रसाद पोद्दार जी की चरितावली में सुना चुका हूँ।
उन चिम्मनलाल गोस्वामी जी से radha baba ने कहा, गोस्वामी जी, रास मंडल का जो चिन्मय दृश्य उस समय मेरे नेत्रों के सामने अभिव्यक्त हो रहा था, वो सर्वथा वाणी का विषय नहीं है। रास बिहारी स्वरूप बना वो ब्रजवासी बालक इतनी सुंदर भाव भंगिमाएं प्रस्तुत कर रहा था जो सर्वथा भाव राज्य में ही संभव है। मैं जो भी संकल्प कर रहा था उसे उस बालक द्वारा मूर्त करते देखा जा रहा था। मैं स्वयं देख रहा था, जो मैं सोचता हूँ वही वही करता वो। मैं सत्य कहता हूँ कि उस दिन लीला का सारा नियंत्रण सर्वथा मेरी भावना के अनुसार ही हो रहा था। इस तथ्य को मेरे अतिरिक्त और कोई नहीं जानता है। radha baba चकित थे घनश्याम की लीला देखकर, अरे बालक नहीं तो साक्षात प्रभु लीला कर रहे हैं। आगे की बातें मैं आपको फिर सुनाऊंगा। आज इनको प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ भक्तों। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।